Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. बेटा अभी हम इंग्लिश की वर्कशीट करने वाले हैं क्लास वन की। तो देखो आपको यहाँ पे बताया गया है कि पूछा गया बेटा आप सब कैसे हैं, क्या आपको पता है हमें ब्रश अपने दांतों को करना चाहिए, इससे हमारे दांत साफ़ रहते हैं। इंपॉर्टेंस के लिए एक राइम भी बनाई गई है, happy tooth happy tooth shiny and bright, आप इसको पढ़ सकते हैं कि आपको दांतों को ब्रश करना चाहिए, फ्लॉस करना चाहिए। सैड टूथ सैड टूथ जो ख़राब दांत होता है वो डिके या ख़राब हो जाता है, स्वीट्स या सोडा उसको ख़राब करते हैं। ठीक है, अब आपको क्वेश्चन में पूछा गया कि आपको गुड फॉर उसको कलर कर देना है और क्रॉस कर देना है जो आपके दांत के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं है। तो भाई देखो गुड वाला मान लीजिए ये वाला गुड है, तो हम इसको कलर कर देंगे अपने पसंदीदा कलर से, जो भी आपको पसंद होगा, है ना। तो इसको आप इस तरीके से जो भी कलर देना चाहें वो कलर दे सकते हैं, या ब्रश को आप ग्रीन कलर देना चाहें तो ग्रीन भी दे सकते हैं। ठीक, ऐसा कलर कुछ भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। इस तरीके से आप अपना पूरा कलर कर लीजिएगा। अब अनार है या फल है तो फल भी हमारे लिए कोई बहुत बुरे नहीं होते, अच्छे ही होते हैं, हमारे गम्स को मजबूत बनाते हैं। तो ये देखने में अनार जैसा लग रहा है तो थोड़ा लाल लाल सा कर देंगे बेटा इसको भी। विटामिन सी मिलता है इन सबसे, तो ये भी हमारी दांतों के लिए काफ़ी अच्छे माने जाते हैं बेटा। ठीक है, उसके बाद आपको मिल्क, तो दूध भी अच्छा होता है दांतों के लिए, कैल्शियम प्रोवाइड करता है, स्ट्रॉन्ग होता है काफ़ी। तो मिल्क के डिब्बे को भी आप कलर कर सकते हैं। ठीक है, ग्रेप्स जो हैं, खट्टे खट्टे ग्रेप्स, ये भी चल सकते हैं, अच्छी चीज़ें हैं, खाने चाहिए फ्रूट्स भी हमें, लेकिन कुल्ला कर लेना चाहिए। तो इस तरीके से आप ग्रेप्स को भी कलर कर सकते हैं। चॉकलेट अच्छी चीज़ नहीं है तो इस पर आप क्रॉस कर देंगे। कैंडी अच्छी चीज़ नहीं है, क्रॉस कर देंगे। फ्लॉस अच्छी बात है, करना चाहिए हम सभी को, तो ये भी गुड फॉर अस है। और लास्ट में आइसक्रीम है, ये भी कोई दांतों के लिए बहुत अच्छी चीज़ नहीं है, तो हम इसको भी क्या कर देंगे, क्रॉस। तो बच्चों इसी के साथ ये वाली वर्कशीट हमारी पूरी हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गई होगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियोस को लाइक शेयर ज़रूर करें और हमारे Telegram ग्रुप से जुड़ें क्योंकि आपको डिस्क्रिप्शन लिंक में प्रोवाइडेड है। हमारे Facebook Page से भी ज़रूर जुड़ें।